सो हेलो एवरीवन, तो जब से आप लोगों के एयरफोर्स एग्जाम्स पोस्टपोन हुए तब से आप लोगों के डेली बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस, ईमेल्स आते रहते हैं कि सर हमारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, जब से एग्ज़ाम्स पोस्टपोन हुए हमें पता नहीं कि कब एग्ज़ाम होगा, तो इस वजह से हमें बहुत डर लग रहा है कि एग्ज़ाम होगा भी या नहीं होगा और कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या पढ़ें और क्या ना पढ़ें और कब तक के लिए टारगेट फिक्स करें, कब तक के लिए स्ट्रैटेजी बनाएं। तो ना सिर्फ इन सारे डाउट्स के बल्कि और भी जितने डाउट्स हैं उनको मैं सारे डाउट्स को कवर अप करूंगा। ना सिर्फ कवर अप करूंगा बल्कि मैं आपको एडवाइस भी करूंगा इसमें कि आपको इस टाइम में क्या क्या करना है, और मैं पूरी स्ट्रैटेजी आपको बना के दूंगा इस पूरे वीडियो के दौरान में। आप सुनते रहिएगा तो आपको पूरा सब कुछ पता चल जाएगा और वो आपको बहुत हेल्प करेगा। और मैं एक बात यहाँ पे बोलना चाहूँगा शुरू करने से पहले, वो बात ये है कि ये जो टाइम है ना जहाँ पे आपको कुछ पता नहीं चलता और ये थोड़ा सा बोरिंग जो टाइम लगता है कि ये बहुत बोरिंग टाइम है और हमें कुछ पता नहीं है और इसमें पढ़ना ज़रूरी है भी या फिर नहीं, तो मैं आपको बता दूँ ये सबसे गोल्डन पीरियड होता है। अभी मैं आपको आगे बताऊँगा कि क्यों मैं इसको गोल्डन पीरियड बोल रहा हूँ। जब मैं आपको सारे कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स जो, क्योंकि पिछले बार भी ऐसे ही हालात बने थे जब लॉकडाउन हुआ था, एग्जैक्टली सेम अभी बन गए हैं। तो जाहिर सी बात है कि जब वहाँ पे जो स्टूडेंट ने गलतियाँ की थी, क्योंकि आपको तो नहीं पता ना कि किस स्टूडेंट ने क्या गलती की, लेकिन मुझे पता है, तो जिस स्टूडेंट ने जो मिस्टेक्स की थी वो मैं आपको बताऊंगा ताकि वो आप रिपीट ना कर दें। उनके लिए तो फर्स्ट टाइम था लॉकडाउन लगा था और फिर उसके बाद एग्जाम होने जा रहा था। आपके लिए भी हो सकता है फर्स्ट टाइम है फिर सेकंड टाइम, लेकिन मेरे लिए तो बिल्कुल वो सेकंड टाइम है क्योंकि मैंने पिछली बार भी स्टूडेंट को गाइड किया था उसमें, उस लॉकडाउन पीरियड में, और क्योंकि मैंने उस चीज़ का एक्सपीरियंस लिया है कि कहाँ पे बच्चों ने गलती किया उस लॉकडाउन पीरियड में, और वो आपको मैं बताऊँगा ताकि वो आप ना करें, और उसमें आपको मैं टिप्स ऐड करके दूंगा, एडवाइस दूंगा ताकि ना सिर्फ वो आप गलतियाँ अवॉइड करें बल्कि आप काफ़ी आगे हो जाएँ बाकी जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके कंपैरिजन में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं स्टूडेंट्स की एक कैटेगरी बनाऊंगा। एक तो वो स्टूडेंट जिनका अगर एग्ज़ाम भी हो जाता जो एटीन्थ अप्रैल से शेड्यूल्ड था, तो उस एग्ज़ाम में वो ज़रूर एस करते, यानी कि वो ज़रूर एग्ज़ाम को क्रैक कर लेते, उनका इतना कॉन्फिडेंस था और क्योंकि उनका बहुत अच्छे से तैयारी था। और दूसरे वो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम में कोई कॉन्फिडेंस नहीं था या फिर उनको पूरा भरोसा था कि हमारा एग्ज़ाम नहीं होने वाला, नहीं निकलने वाला, क्योंकि हमने उतनी ज़्यादा तैयारी नहीं की या फिर उतना कॉन्फिडेंस हमें नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले फर्स्ट कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स लूँगा, यानी जिनका एग्ज़ाम निकलने वाला था, पूरा कॉन्फिडेंस था, उनकी पूरी तैयारी थी, सब कुछ रिवीजन, सब कुछ ऑन the time था। अब इसमें भी मैं तीन कैटेगरी में स्टूडेंट्स में बांटूंगा। एक तो वो जिनका हो गया, यानी कि होना था और हो गया। मैं क्या बोल रहा हूँ कि होना था और हो गया, यानी कि जैसे कि एटीन्थ अप्रैल में आपका क्या था, शेड्यूल था, और उनका होना था, यानी कि अगर एग्ज़ाम होता तो हो जाता। और हो गया का मतलब है कि जब भी आपका एग्ज़ाम रिशेड्यूल होगा, ये तो है ना कि एग्ज़ाम तो हो गई, तो उनका उसमें भी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे नोट करने वाली बात ये है कि ऐसे स्टूडेंट्स बहुत ही कम होते हैं जिनका होना था एटीन्थ अप्रैल को और जिनका होगा। और अगर आप आपको ये देखना कि आप किस कैटेगरी में, क्यों कैटेगरी में बांट रहा हूँ, ताकि आप ये देख सकें कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, क्योंकि अभी भी टाइम है। क्योंकि मुझे पता है कि आप में से बहुत लोग हैं तो ट्रैक हो चुके हैं या फिर उनका मन नहीं लग रहा है, तो आप देखिए आप कौन से कैटेगरी में फॉल होते हैं, और अगर आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं तो अभी भी आपके पास टाइम है, इतना टाइम है कि आप वापस आके स्टार्टिंग पॉइंट से जहाँ से भी आपने छोड़ा था वहाँ से फिर आप स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम निकलने के बाद एक महीना दो महीना एट मैक्स, तो फिर आपके पास उतना टाइम नहीं बाकी रहेगा कि आप फिर से चीज़ों को रिवाइंड करें। और क्योंकि ये चीज़ें हो चुकी हैं तो उस एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ। कई सारे स्टूडेंट हैं, मैं कोशिश करूँ कि कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ पे मैं लाऊं भी आपके सामने, और एक ऐसा स्टूडेंट आया भी था शायद, जैसे सचिन नेहरा आया था तो उसने अपना पूरा एक्सपीरियंस बताया था। तो ऐसे मैं और स्टूडेंट्स को लाऊंगा ताकि आप उनसे सीख सकें कि उन्होंने लॉकडाउन पीरियड में क्या सही चीज़ की थी और क्या गलत चीज़ की थी। अभी मैं आपको एक ऐसे स्टूडेंट का भी एग्जांपल दूंगा आगे वीडियो में, लेकिन पहले तो हम इन कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स को समझते हैं और आपको देखना है कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं और आपको कौन सी चीज़ों को अवॉइड करना है। और तो पहली कैटेगरी में देख लिया कि जिनका हो रहा था और जिनका हो गया। दूसरी कैटेगरी वो है जिनका होना था और लेकिन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उन्होंने तो बहुत बेफिक्री हो गए, पढ़ाई छोड़ दी या फिर बहुत लाइटली ले लिया एग्ज़ाम को कि जब एग्ज़ाम अभी तो दो महीने बाद होगा, क्योंकि सब तो बोल रहे हैं कि अभी दो महीने तक तो एग्ज़ाम नहीं होगा, तो अभी क्या करना है पढ़ के, तो पंद्रह दिन बाद से तैयारी चालू करेंगे। फिर पंद्रह दिन बाद हो जाता है वो एक महीना, फिर धीरे धीरे डेढ़ महीना, दो महीना। और जैसे कि मैंने बताया कि एग्ज़ाम जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट में, यहाँ पे यही मेन बात है कि जब भी आपका एग्ज़ाम रीशेड्यूल होगा, जैसे पिछली बार हुआ था कि एट मैक्स वो आपको बीस दिन का टाइम देंगे, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं मिलने वाला है। नोटिफिकेशन दे देंगे और बोल देंगे कि आपका पंद्रह से बीस दिन बाद एग्ज़ाम है। तो ये बहुत है कि, और फिर उस टाइम में होता क्या है कि वही स्टूडेंट जिसका होने वाला होता है और वो ऐसे ही टाल रहा होता है, बेफिक्रा हो जाता है, तो वो जब देखता है कि उसके कॉम्पिटिटर्स, उसके दोस्त जो हैं जिनके बहुत पीछे नंबर आते थे उसके कंपैरिजन में, अब वो उस अब उससे बहुत आगे वो स्कोर कर रहे हैं, तो वहाँ पे फिर हाथ पाँव फूलने लगते हैं कि अब मेरा क्या होगा, क्योंकि हम कंपैरिजन भी करते हैं अपने फ्रेंड से, तो मेरा क्या होगा क्योंकि अब टाइम उतना बाकी है नहीं कि मैं उतना कवर अप कर लूँ। तो वो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट होते हैं और एक एंग्जाइटी भी होती है जो आपको एग्ज़ाम निकालने से रोकती है। और तीसरा कैटेगरी यहाँ पे मैं बताऊंगा जिनका निकलने वाला था और नहीं निकला। क्यों? क्योंकि वो पढ़ पहले भी पढ़ रहे थे और अभी भी पढ़ रहे थे लॉकडाउन के पीरियड में, लेकिन वो किसी गलत ट्रैक पे निकल गया। यानी कि मैं इसको थोड़ा विजुलाइज करवाने की कोशिश आपको करता हूँ। मान लीजिए कि यहाँ से चले, यहाँ पे पहुँचना था, यहाँ तक स्टूडेंट तो सही जा रहा था, ठीक है, और यहाँ पे इस पॉइंट पे हुआ लॉकडाउन। अब यहीं तक सिलेबस भी था, सॉरी चलिए हाँ मान लेते हैं, नहीं इसको थोड़ा सा और अलग तरह से प्रेजेंट करता हूँ मैं। जैसे यहाँ से यहाँ तक जाना था, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक वो पहुँच गया, लेकिन जैसे ही वो पहुँचा तो ये गोल को हटा दिया गया और एक तरह से क्या लगा दिया गया, लॉकडाउन लगा दिया। तो वो सीधे ना और इसको आगे यहाँ पर रख दिया, लेकिन वो सीधे ना जाके किसी और ट्रैक में चला गया। उसको लगा इतना तो मुझे मेरा हो ही गया। यानी मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि वो सब सिलेबस जब ख़त्म कर लेते हैं तो उनको लगता है आप कुछ नया करें। कुछ नया करने से मार्क्स इंक्रीज़ नहीं होने वाले। क्यों? क्योंकि जो चीज़ सिलेबस में है ही नहीं तो उसको करने से आपका कोई मार्क्स में इंक्रीमेंट नहीं होने वाला। और ये आपको चेक करना है कि क्या अभी तो कुछ ऐसा नहीं कि कोई भी वीडियो उठा के देख लिया, कोई भी बुक जो पड़ी मिली उसको पढ़ लिया कि और वो चैप्टर सिलेबस में है ही नहीं, तो वो चीज़ आपको खुद इंडिविजुअली यूनिकली देखनी पड़ेगी। क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स पहली कैटेगरी में फॉल होते हैं जिनका एग्ज़ाम, क्योंकि पूरी तैयारी हो जाती है तभी वो लास्ट स्टेज में आते हैं और लॉकडाउन लग जाता है, तो पूरी तैयारी ऑलमोस्ट हो चुकी है। तब जिन स्टूडेंट का तैयारी नहीं भी हुआ उनके लिए भी मैं आपको गाइड करूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं इन स्टूडेंट्स के बारे में बता देता हूँ जिनका होने वाला था। तो उनको तीन चीज़ें नहीं करनी एकदम। क्या नहीं करना है? सबसे पहले तो है कि एकदम ढिलाई नहीं डाल देनी है पढ़ाई में, और कैसे नहीं डालनी है उसके रिगार्डिंग चलिए मैं आपको अभी से बता देता हूँ, क्योंकि अभी आपको पता है कि मैं भी एक्टिव नहीं था उतना यूट्यूब में भी, ना ही उतना टेलीग्राम पे, और उसका रीज़न मैंने आपको बताया था। तो अब से आपको पता है अनुज सर ने भी क्लासेस आपकी स्टार्ट कर दी हैं, तो वो पूरा आपका ग्रामर पोर्शन कवर अप करवा देंगे। और इस टाइम में इस टाइम में जो है क्वेश्चंस लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस पर पूरा मैं और जितने भी आपको यहाँ पे वीडियोज़ मिलेंगे, चाहे अनुज सर हो या फिर कोई और टीचर भी आपको वीडियो देगा, तो उसका पूरा फोकस यही रहेगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करवाया जाए और रिविजन करवाया जाए, ठीक है। वो पूरा टारगेटेड, अगर आप यहाँ से पढ़ाई करोगे, यानी कि अगर आप यहाँ पे वीडियो देखते हो तो ये आप बिल्कुल निश्चिंत रहना कि आप किसी किसी गलत ट्रैक पे तो नहीं हो, यानी कि हम तो आपको पूरा सही ट्रैक में, फिर आपको देखना है अपने साइड से कि आप गलत ट्रैक पे तो नहीं हो, ठीक है। तो इस चीज़ का हम खास ध्यान रखेंगे। और जैसे ना था अनुसार आपका पूरा ग्रामर पोर्शन आप कवर अप करवाएंगे ऑल्टरनेट वीडियोज़ दे देकर। मैं आपका पूरा जीके फिनिश अप करवा चुका हूँ, अगर कुछ बाकी रह गया थोड़ा बहुत पोर्शन तो मैं पहले वो भी ख़त्म कराऊंगा, और साथ साथ आपका मैं रिविजन करवाऊँगा ऑल्टरनेट डेज़ में, ठीक है। और आपको भी साथ साथ रिविजन करते रहना है बाकी जो चैप्टर्स हैं आपके उनका। जीके में बहुत ज़्यादा, जैसे मैंने बताया बताया था आपको, अगर आपने पीटीएस के नोट्स बना रखे थे और आपने जो मैंने वीडियोस दिए हैं अगर आपने उनको अच्छे से किया है तो फिर आपको जीके में उसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और रही बात बाकी सब्जेक्ट्स की, जैसे कि अगर मैं बात करूं मैथ्स की, तो जो मैथ्स स्टार्ट हुआ था वो फिर से अभी कंटिन्यू होगा, उसका बिल्कुल टेंशन है। अगर मैंने बोला है तो बिल्कुल वो मैं कंप्लीट करके आपको दूंगा, और ऐसा दूंगा क्योंकि, और उसका रीज़न भी मैंने आपको बताया था कि क्यों क्लासेस थोड़ा अभी और रुकी हैं, क्यों बंद है, उसका मैंने टेलीग्राम पे आपको रीजन रीज़न बताया था। और बाकी सब्जेक्ट जैसे रीजनिंग, उसका भी क्लास चालू हो जाएगा। और ग्रुप एक्स के लिए अगर मैं अगर स्टूडेंट हैं आप, तो फिजिक्स और मैथ्स वो आप जो दूसरा चैनल है उस पर पढ़ सकते हैं, वहाँ पर क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। और यहाँ पे एक मैं और इम्पॉर्टेंट बात ऐड करना चाहूँगा कि एनडीए के लिए जो जीके होता है आपका, जीके भी मैं पूरा वहाँ पे आपको कवर अप करवाने वाला हूँ उस चैनल पे, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में आपको मिल जाएगा। तो मैंने आपको क्या बताया कि आपको तीन चीज़ें बिल्कुल नहीं करनी है। पहली चीज़ तो है कि आपको एकदम पढ़ाई में ढिलाई नहीं देनी है, ठीक है। दूसरा चीज़ ये करना है कि आपको सिलेबस अपने साथ रखना है और जो भी आप टॉपिक पढ़ रहे हैं उसको मैच करवाना है कि वो सिलेबस में है या फिर नहीं। उस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं फिर नहीं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि मैंने कई सारे टेस्ट देखे हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स टेस्ट देते हैं, वहाँ पे बहुत ही आउट ऑफ, यानी कि वैसे कुछ आता ही नहीं है। जैसे कि मैं आपको उदाहरण दूँ तो जैसे कि रीजनिंग में फिगर काउंटिंग के सवाल जो होता है ना, जैसे ट्रायंगल में ट्रायंगल दे देंगे तो इसमें बताओ कि कितने ट्रायंगल्स हैं, तो ऐसा क्वेश्चंस आते ही नहीं, अभी तक नहीं आया, और वो क्वेश्चंस आपको टेस्ट में देखने को मिलते हैं और स्टूडेंट्स बहुत चाव से लगाते हैं, और लगाएंगे भी क्यों नहीं, जब उनको थोड़ी ना पता, जब खासकर जो फर्स्ट अटैम्प्टर्स है कि आते हैं फिर नहीं आते हैं, और जिन्होंने एग्जाम दिया भी होता है उनको तो यही लगेगा ना कि हो सकता है कि हमारी शिफ्ट में ना आया हो, है ना।
तो इस चीज़ का भी आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। और ये मैं सारी चीज़ें आपको पहले ही बता चुका हूँ किस तरह क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने पीटीएस लगाया था तो आप पूरी तरह से एक तरह से सेट हो चुके हैं कि हाँ ये ये क्वेश्चंस आते हैं। और वही बात कि हाँ सर पीटीएस 2.0 लाइए, तो बिल्कुल जब आपका एग्जाम आएगा उससे पहले एक पीटीएस 2.0 भी आपको करवा दिया जाएगा, उसका आप बिल्कुल टेंशन ना लें, ठीक है। और जो तीसरी मिस्टेक की मैं बात कर रहा था वो ये है कि बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स, अब कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट अगर आपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर रखे हैं, थ्योरी सब कुछ पढ़ रखा है, तो बिल्कुल पूरे टाइम कॉन्सेप्ट ही ना पढ़ते रहें, क्योंकि ये टाइम होता है क्वेश्चन लगाने का। और यहाँ पे एक और ये भी चीज़ है कि अगर आपको पढ़ाई में थोड़ा सा मन भी नहीं भी लगता है, जैसे कि एक डाउट, बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट ये भी था कि नहीं लगता है, तो आप क्वेश्चंस का सहारा ले सकते हैं। क्वेश्चन क्या होते हैं, इंटरेस्टिंग होते हैं, क्वेश्चन इंटरेस्टिंग होते हैं। और हाँ, जैसे कि मैंने एक वीडियो डाला था, आपको पता है कि हाँ जुलाई में आपका एग्ज़ाम शेड्यूल हो सकता है अगर चीज़ें सब कुछ सही रहती हैं, तो आपको उसी हिसाब से आपको अब टाइम टेबल बनाना है। टाइम टेबल किस हिसाब से बनाना है ये भी मैं बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं जो दूसरे कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ, जिनका एग्ज़ाम, जिनका तैयारी बिल्कुल नहीं था और उनका एग्ज़ाम, अब उसमें भी दो कैटेगरी हैं, जिनका तैयारी नहीं था उनका भी या तो एग्ज़ाम नहीं निकला निकलेगा जब रीशेड्यूल होगा, और एक वो होंगे जिनका निकलेगा। अब इन जैसे स्टूडेंट्स के लिए एकदम एक गोल्डन पीरियड है। गोल्डन पीरियड सभी के लिए है। अब मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला था कि ये गोल्डन पीरियड मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसका भी रीज़न है और मैं आपको वीडियो के आगे बताऊँगा। लेकिन चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि मैं गोल्डन पीरियड क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जिनका तैयारी नहीं था वो इस पीरियड में बहुत अच्छा तैयारी कर सकते हैं, जो भी उनके वीक पॉइंट्स हैं जहाँ पर वो लैक कर रहे हैं। और एक वो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट जिनका अभी मैंने पहले कैटेगरी बताया कि जिनका अच्छा खासा तैयारी था, तो उनको रिवीजन का, उनको क्वेश्चंस लगाने का बहुत अच्छा खासा टाइम मिल गया। और इसमें एक ऐसा टाइम होता है जब आपके पास प्रेशर नहीं होता है। और हमारे साथ होता क्या, जब लास्ट टाइम आता है तो बजाय हम अगर मान लीजिए कि उस टाइम आप आठ घंटे पढ़ रहे थे जब आपका लास्ट टाइम आ गया था, तो आप अभी पाँच घंटे पढ़ सकते हैं। और क्योंकि अभी आपके पास प्रेशर नहीं है, मान लो कि आप एग्जाम उदाहरण के तौर पर मैच देख रहे हो और मैच देखते देखते अगर आपका एग्ज़ाम का लास्ट टाइम होता है तो आपके अंदर से वो एंग्जाइटी आती है कि अरे यार मैच देखें फिर एग्ज़ाम की तैयारी करके अभी कुछ दिन बाद एग्ज़ाम भी एक दो दिन बाद, तो अभी आपके पास वो नहीं है तो आप थोड़ा सा ढिलाई डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ढिलाई डालने का आपका स्कोप नहीं है। अगर आप पहले आठ घंटे पढ़ते थे तो एटलीस्ट अभी आप रेगुलर बेसिस पे पाँच घंटे पढ़ सकते हो। ये रेगुलर बेसिस पे जो पाँच घंटे पढ़ोगे it is far better than कि आप लास्ट टाइम में आठ घंटे या दस घंटे पढ़ते हो। तो ये वो स्टूडेंट्स जिनका तैयारी नहीं है तो उनको बस इतना करना है कि जो पहले सबसे पहले तो जो उनका सिलेबस का पार्ट कवर अप नहीं था उसको कवर अप करना है। जो भी टेस्ट जो जो भी लगाते हैं तो जहाँ पे भी आपको वीक पॉइंट्स लग रहे हैं वहाँ पे फोकस करना है। और एक पॉइंट ऐसा आएगा, देखिए ये परफेक्शन पे आप कभी नहीं पहुँच पाएंगे कि मैं पूरा हंड्रेड परसेंट ख़त्म कर लूँ। वो हंड्रेड परसेंट के चक्कर में आप पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं और प्रैक्टिस कभी करते नहीं हैं। तो एक पर्टिकुलर टाइम आएगा कि आपको लगेगा हाँ बस बहुत हो गया, बहुत कॉन्सेप्ट सीख लिए, अब आ गया है मेरा प्रैक्टिस का टाइम। तो आप प्रैक्टिस बहुत तेज़ी के बहुत तेज़ी के साथ चालू कर दीजिए, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे भी आपकी क्लासेस अभी रेगुलर हो जाएंगी, क्योंकि अनु सर आपके एक क्लास ले चुके हैं, आज फिर लेंगे और वो मैंने उनको इसी वजह से साफ साफ बोला है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पे फोकस करिए, तो वो क्वेश्चन के थ्रू ही क्वेश्चन भी करवाएंगे और कॉन्सेप्ट भी सिखाएंगे। तो इससे क्या होगा क्या कि अगर आपका कहीं कॉन्सेप्ट में कमी होगी तो वो भी पूरी हो जाएगी और आपका क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस होते रहेंगे। जैसे कि हो सकता है कि आज आपको एक प्रैक्टिस सेट करवाएं पंद्रह क्वेश्चंस का, तो आपको वो क्वेश्चंस करवाते रहेंगे। और मेरा भी पूरा यही फोकस रहेगा कि मैं आपको पूरा रिवाइज़ करवा दूँ और क्वेश्चंस के फॉर्म में जो है पूरा जीके करवा दूँ। और बाकी जो भी टीचर्स, अगर आपकी क्लासेस जैसे जल्दी चालू होती हैं तो मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, सब। और ये गोल्डन पीरियड इस वजह से भी होता है क्योंकि ये टाइम होता है, ये टाइम होता है जब बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे टीचर्स के साथ होता क्या है कि वो लास्ट टाइम में बहुत ज़्यादा करते हैं, बिल्कुल करना भी चाहिए, लेकिन ये टाइम ऐसा होता है कि जब सब नेगलेक्ट करते हैं, तो ये समय बहुत होता है कि स्टूडेंट्स को जगाया जाए, जो सोते हुए स्टूडेंट हैं उनको जगाया जाए कि हाँ आप जो आपने जो टारगेट फिक्स किया था उसकी तरफ आप बढ़ते रहिए, क्योंकि टारगेट थोड़ी देर के लिए आगे बढ़ गया है, वो ख़त्म नहीं हो गया है, वो कहीं चला नहीं गया एकदम कि वो गुम हो गया, वो थोड़ी देर के लिए आगे बढ़ गया है। इस वजह से आप भी धीरे धीरे करके आगे बढ़ते रहिए। और बहुत सारे स्टूडेंट ये भी बोलते रहते हैं, मैंने सुना है कि PARMAR SIR लास्ट में एकदम एक्टिव होते हैं और लास्ट में बहुत ज़्यादा एकदम पढ़ाते हैं। तो इसी वजह से अब मैं ये जो आपका लॉकडाउन पीरियड है, जो भी फेज़ है ये आपका, इस फेज़ में भी मैं आपके साथ हमेशा रहूँगा और पूरा आपको गाइडेंस करूँगा, पूरा जी के कवर अप करूँगा और बाकी टीचर्स भी सारा आपको कवर अप करें करके देंगे। और दूसरे चैनल पे आपको फिजिक्स और मैथ्स कंटिन्यूसली मिलती रहेगा। जैसे मैंने बताया, मैं पूरा जी के एन डी ए के लिए वहाँ पे कवर अप करने वाला हूँ, क्योंकि एन डी ए का जी के एयरफोर्स से जी के से थोड़ा सा हटके होता है, उसमें एन डी ए में थोड़ा हाई लेवल का जी के आता है और उसमें बहुत वेरीड होता है, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, हिस्ट्री, जोग्राफी, सारी चीज़ें। और उतना ज़्यादा करंट में तो अंतर होता नहीं, जो करंट अफेयर्स होता है, करंट अफेयर्स आपने देखा होगा महा पीडीएफ से ही ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तो महा पीडीएफ से ही आता है आपका करंट अफेयर। ये जिन लोगों ने एग्जाम दिया उन लोगों को पता भी होगा। तो मैं फिर से आपको यही रिपीट करूँगा कि आप जो भी मैंने आपको कैटेगरी बताई है उसको ध्यान से सुनिए कि आप क्या गलतियाँ कर रहे हैं और क्या आपको नहीं करनी। जैसे कि मैं एक और स्टूडेंट का अपना एग्जांपल देता हूँ, मेरे मतलब आपको ये बताऊँ कि तकरीबन नौ से दस ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनका मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट था, उन्होंने पता नहीं कहाँ से मेरा नंबर निकाल लिया था और उनसे पर्सनली मैंने उनको कुछ दिन तक गाइड किया था। और वो ऐसे स्टूडेंट थे, मैं आपको बता रहा हूँ लिटरली, कि उनका एग्ज़ाम अगर होता तो टॉप हंड्रेड में उनकी रैंक आती, ये मैं एकदम पूरी तरह श्योर था उनकी तैयारी देख के। लेकिन वो उसमें से कुछ तो एग्ज़ाम क्रैक कर लिए, एक एक दो स्टूडेंट, लेकिन बहुतों का एग्ज़ाम नहीं निकला। अब उसमें भी कई सारे कारण थे, जैसे कि एक स्टूडेंट था उसका जैसे कि इंग्लिश में पूरे मार्क्स थे, पूरे मार्क्स थे ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी, लेकिन रागा का जो सेक्शनल कट ऑफ है जस्ट पॉइंट टू फाइव मार्क्स से मिस हो गया। तो होता क्या है कि जैसे तराजू है तो एक पे आपने बहुत ज़्यादा भार रख दिया और एक पे रखा ही नहीं, तो उसका एकदम डिसबैलेंस हो जाएगा। तो आपको करना क्या है कि दोनों सब्जेक्ट्स या फिर जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट ग्रुप एक्स वालों के लिए, तो उस पर आपको पूरा इक्वली फोकस करना है सभी। एक ये नहीं कि एक पे फोकस, क्योंकि सेक्शनल कट ऑफ भी इसी वजह से रखा जाता है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने रागा में अच्छा स्कोर कर दिया बहुत और इंग्लिश में रह गए। तो ये आपको देखना है कि आप कहीं आप भी तो ऐसी गलती नहीं कर रहे हो। और मैं कोशिश करूँ कि जिस स्टूडेंट की मैं बात कर रहा हूँ, जिन स्टूडेंट की, उनको मैं सामने लेके भी आऊँ, तो वो आपको बताएंगे तो आपको ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस हो पाएगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट तो ऐसे थे जिनको उन्होंने बिल्कुल ही ढिलाई कर दी, तो उनका तो ना तो ज़्यादा इंग्लिश में स्कोर उठा और ना ही रागा में।
ठीक है, और या फिर वो बहुत लास्ट टाइम में पैनिक कर गए। तो बहुत कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट है, आपको थोड़ा बैठ के सोचना पड़ेगा। और मैं कोशिश करूँ कि ऐसे स्टूडेंट को मैं सामने लाऊं। अगर आप भी एक ऐसे स्टूडेंट हैं, अगर सुन रहे हैं, तो आप बिल्कुल मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप भी सामने आके अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी रही बात, तो मैंने क्लासेस के रिगार्डिंग सब कुछ आपको बता दिया है, सारा कुछ टाइम टेबल और स्ट्रैटेजी मैंने आपको बताया कि आपको दो महीने का बनाना है, आप ऐसे टाइम टेबल आपको सेट करना है, कैसे करना है। मैंने आपको बताया कि जिनका नहीं हुआ है सिलेबस, तो उनको पहले सिलेबस कवर अप करना है, और ऐसा नहीं कि सिलेबस ही कवर अप करते रहे, क्योंकि पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कभी भी किसी का नहीं हुआ है। तो इस वजह से एक पॉइंट आएगा जब आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लग जाए कि हाँ, तो इस वजह से साइड बाई साइड ठीक है आप कॉन्सेप्ट पढ़ते रहें, लेकिन साइड बाई साइड अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस चालू कर दें। और जिन स्टूडेंट का पहले हो चुका था सब कुछ, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस पे फोकस करें, प्रैक्टिस, क्योंकि और इसका सबसे अगर आपको विजुलाइज़ ही करना है इसका रिवीजन का आ, कि विजुलाइज़ करना है, तो आप इसको ऐसे विजुलाइज़ कर सकते हो कि रस्सी जो है पत्थर में घिसते घिसते पत्थर को काट देती है, तो वही काम होता है रिवीजन का। रिवीजन कोई मेरा रिश्तेदार नहीं जो मैं उसकी इतनी बड़ाई करता रहता हूँ बार बार, वो मैं सिर्फ इसी वजह से कहता हूँ क्योंकि बहुत बोरिंग काम लगता है और होता भी है, लेकिन वही सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है। एक एक बार जब आपका पूरा कॉन्सेप्ट हो जाता है तो रिविजन ही बार बार आप करेंगे तो वो माइंड में कंठस्थ होगा, क्योंकि जब आप एग्जाम देने बैठेंगे तो आपके हाथ में कोई किताब नहीं होगी, आपके हाथ में आपकी मेमोरी होगी, और मेमोरी में चीज़ें तभी जाती हैं जब आप बार बार उसको रिवाइज़ करते हो, समझ रहे हो। तो यहाँ पे मैं वीडियो को ख़त्म करूँगा, और जितना चीज़ें मैंने आपको बताना था वो मैंने शायद बता दी हैं। अगर कुछ चीज़ें छूटी भी होंगी भी या फिर आगे आप लोगों के कुछ डाउट्स आएंगे भी जो आप कमेंट में अभी लिखने वाले हैं, तो वो मैं आपके आगे फर्दर वीडियोज़ में कवर अप करता रहूँगा। और बाकी जैसे कहना था कि डाउट्स आप लिख देना कमेंट में, और बाकी जो आपके डिमांड्स रहती हैं वो भी लिख देना। मैं मेरा रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं हो पाता इतने सारे स्टूडेंट्स का, लेकिन मैं आपके डाउट्स पढ़ता ज़रूर हूँ और उसी पर ही एक्शन लेता हूँ। अगर मैं ये वीडियो अभी बना रहा हूँ तो क्योंकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके रिगार्डिंग डाउट्स भेजे थे मेल्स पे और कमेंट सेक्शन में, तभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो वही आप भी करना कि आपको जो भी डाउट हो या फिर आपकी जो भी डिमांड्स हो आप कमेंट में लिख सकते हैं। दूसरे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिलेगा। Telegram Channel पे प्रैक्टिस रुक नहीं रही है, डेली क्वेश्चंस आ रहे हैं। जब एग्जाम पोस्टपोन हुआ था तब भी उसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। Telegram Channel पे डेली क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, ताकि अगर आप ना भी अपने आप से प्रैक्टिस करवा रहे हैं कर रहे हैं तो हम आपकी प्रैक्टिस करवा देंगे। और Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट में दिया है, तो उस पर प्रैक्टिस करते रहें डेली बेसिस पे, वहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलते हैं। धन्यवाद।